प्रक्रण एक धर्मिक सामाजिक जागरुती राजा राम मोहन राय सारांश राजा राम मोहन राय ना लगन बालपण मा थया हता तेमना भाईनों आउसान थता तेमना भाभी सती थयानी असर राजा राम मोहन राय पर खूब पड़ी तेथी तेने बाल लगन सती प्रथा बाल कीने दूद पीती करवानों उग्रविरूत कर्यों आउप्रांथ तेने अने ओग्णिस्मी सदी मां भारत नी नवजागरुती मांटे सामाजिक, धार्मिक अने राज किये चलवालनों पायो नाख्यों। अने ओग्णिस्मां बंगाली मां समवाद कवमुदी अने इस विशन अधार्चो बाविस्मां फार्थी भाषा मां मिरात उल अखबार नामना समाचार पत्रोश्यरु करया। स्थ्री अधिकार, व्यक्ती स्वातंत्र अने कारोवारी थी नियाय तंत्रने लक्ती भलामनों ब्रिटिश सरकार ने करी। इस विशन अधार्चो त्रीस मां दिल्लीना बाजशा है पोताना जागेरी हक अंगेना केस बाबते राजा राम मोहन राएने इंगलेंड मोकल्या। इस विशन अधार्चो त्रीस मां ब्रिस्टॉल मुका में राजा राम मोहन राएनों अवसान थयो। ती सारांश दयानन सरस्वतिये नानी वैज मूर्ति पूजा अने कर्मकांड नी बिन उपियोगीता समझाई। तैमने सत्यनी शोध मां गृहत्याग कर्यों अने मथुरा मां सन्यास लई स्वामी विर्जानंद ने पोताना गुरु बनाव्या। तैमने बाललगन, क्रियाकांड, सति प्रथा अने अस्पुरुष्यतानों विरोध कर्यो हतो। उप्रान तैमने धार्मिक, सामाजिक अने रास्ट्रिय द्रस्टिये देशनी एकता साधवानों प्रयास कर्यो। सैध्धान्तिक समज, दयानंद सरस्वती नो जन्म, सौरास्ट्र ना मोर्भी नजीक ना टंकारा गाम्मा सनातन ब्राम्मन कुटुम्मा थयो हतो। तैमने पंदर वर्ष सुधी, देश भर्मा परिब्रमन करी योगनों अब्यास कर्यो। तैमने लोकोंने वेदो तरफ पाचावड़ो अने एकेश्वर वादनों बोधापयो। तैमज, सत्यार्थ प्रकाश नामना ग्रंथ नीरचना करी हती। दयानंद सरस्वतिये आर्य समाजनी स्तापना इस विशन 835 मा करी जैनो प्रचार पंजाब, लाहोर, उत्तर प्रदेश, राजस्तान अने गुजरात मा करवा मा अव्यो। आर्य समाजे धर्मांतर पामेला हिंदुओने हिंदु धर्ममा पाचा लावा माटे शुद्धी चलवल शरू करी। जनाती हिंदुओने पाचा आववाना द्वार खुल्ला मकाया हता। स्वामी दयानंद सरस्वतीना अवसान पची लाला हंसराज, पंडित गुरुदत अने लाला लजपतराय जिवानेताओ ये संस्तानी प्रवरुत्तियों चालू राखी। स्वामी श्रद्धानंदे इस्विशन ओग्णिसू ब्यमा हर्द्वार पासे कांगणी गुरुकुल अने गुजरात्मा वडोध्रामा आर्यकन्या विद्यालै शरू करवामा आव्यो जेमाश्षिस्त, श्रम, सैयम अने चारित्रिना पाठोनू शिक्षन आपवामा आउत रामकृष्ण मिशन मट सारांश रामकृष्ण परमहंसे इश्वर ने पामवाना विविद रूपे प्रयत्न करयो हतो। तैमज शुद्ध चारित्र अनि ग्नान भक्तिना उपदेश थी लोकोंने मदद करता। केशव चंद्रसेन तथा दयानन सरस्वती सहित घणा धार्मिक सुधारकों ये तैमनी पासे थी मार्ग दर्शन मिलव्यों तैमज पाश्वात्य असर्मा आविला लोकोंने रामकृष्ण परमहंसना बोध थी पोताना धर्म अनि संस्कृति बा पुन श्रद्धा उत्पन सद्धानतिक समाज स्वानन्द नरेंद्र नाथ दत्थ इस विशन 1863 ओगणिस्तोबे नामना बंगालीस नातक रामकृष्ण परमहंसना संपर्कमा आविया अनि तैनी ज्णान पिपासानी त्रुप्ती रामकृष्ण परमहंसे करी आम नरेंद्र रामकृष्ण ना सिश्य बन्या अनि सन्यासलाई स्वामी विवेकानन्द नाम धारण करी भारतिय अनि पास्चात्य तत्वग्णान ना उंडा अभ्यासी बन्या स्वामी विवेकानन्द लोकोंने दुखी मानवोनी सेवा करवा अने तैमाज इश्वर ना दर्शन करवानों बोध पाठाप्यों तैमाज तैमने भारत ना युवानों मा भुतकाल प्रत्य गवराव अने भविश्य माटे श्रद्धा जागरुत करी उपरांत तैमने इस विशन अढ़ार सो त्राणों मा युनाइटेट स्टेट्स ना शिकागों मा भरायली अखिल विश्व धर्म परिशद मां हाजडिया पिहती आम बादमा युनाइटेट स्टेट्स, युरोप, एजिप्त, चीन, जापान वगेरे देशों मा प्रवास करीने भारतिय संस्कुरुती नों फैलावो करेो तेवो भारतिय संस्कुरुती ना प्रशंशक अने प्रखर रास्ट प्रेमी होवा थी तेमने भारतियोंने उठो, जागो अने ध्याई प्राप्ती सुधी मंड्या रहोनू सुत्र आप्यो स्वामी विवेका नंदे इस विसन 870 मा बेल्लूर मा रामकृष्ण मिशन मठनी स्थापना करी जमा विविद कार्यों द्वारा मानव सेवा करवानों आदर्श अपना वमा आव्यो आम रामकृष्ण ना जीवन माथी प्रेड़ना मेलवी जन सेवा एज प्रभु सेवाना सुत्रनों अमल करवामा आव्यो अने देश मा श्रालाओ खोली, शिक्षन आपवानों आने दवाखाना द्वारा सेवानों कार्य शरु करवामा आव्यो जनी शाखाओ भारत मा अने देश विदेश मा आजे पणकार्य रच्छे मुस्लिम समाज मा सुधारानी चालवाड सारांश ओग्णिसमी सदीनी शरु आत्मा उत्तर प्रदेश मा राय बरेलीना सैयद अहमद खान अने बंगाना शरियत उल्ला जिवा लोकों नी आगिवानी हिठल मुसल्मानों मा सामाजिक अने धर्मिक जागरुतीनों आरंब थायो हतो जमा तेओए धर्मिक नेता दिल्लिना शाव वली उल्लाहना उपदेश मा थी प्रेड़ना मेडवी हती तेओ एओँ मानता हता के भारतमा इसलाम धर्म दूशित थवा थी देश उपर अंग्रेजोए शाशन स्तापियो छे आम तेमने इसलाम धर्म अने संस्कृतीने मजबूत अने शुद्ध करवा वहाँ भी आंदुलन चलाव्यों सैद्धान तिक समझ वहाबी आंदुलन बाद थोड़ा मुसल्मानों मा पाशवात्य विचारों नो प्रभाववत्ता अंग्रेजी शिक्षन नो प्रमान वध्यू जमा उलेमाओनी रूडि चुस्तताने लिधे मुसल्मानों अंग्रेजी शिक्षन अने आर्थिक तथा सामाजिक लाभो थी वन्चित रहा जमा तेओ मा शिक्षित अने मध्यम वर्ग नो उदय बराबर थयो नहीं सर सैद अहमद खान नो जन्म उम्राव कुटुम मा थयो हतो तेमज इस विशन 857 स्वातंत्र वक्ते कंपनी सरकार्नी नौकरी मा हता अने ते वक्ते कंपनी ने वफादार रहा हता इस विशन 8913 मा निवरुत्ति पची तेओ इंगलेंड गया अने तेना उदार मतवाद थी प्रभावित थया तेमज तेमणे मुसल्मानोंने अंग्रेजी किलावणी लईने तेमणू पच्छात पणू अने रूठी चुस्तता दूर करवानू आग्रह कर्यो तेमणे इस विशन 8813 मा निवरुत्ति पची तेमणे इस विशन 8813 मा निवरुत्ति पची तेमणू जुदा जुदा समाज द्वारा थैल जाग्रोतियो सारांश व्यक्तिगत लोकों नी ताकात वत्ता जुदा जुदा समाज द्वारा पन सामाजिक अनि धार्मिक सुधारा करवा मा अव्याहता जेम के शीक समाज पार्सी समाज सैध्धान्तिक समाज अंग्रेजी किलवणी पामेला पार्सी युवानों धर्म अनि समाज सुधारना माटे इस विशन अढ़ार सु एक कावन मा रहनुमा इए मजदयर सभानी स्थापना करी जनानेता दादा भाई नवरोजी हता आ संस्ता द्वारा राष्त गौफतार नामनों मुखपत्र शर करवा मा आवयो जने पार्सी सुधारना आंदोलन ने वेगा आपयो के आ तथा बहराम जी मलबारी द्वारा धर्म अनि समाज सुधारना नु कार्य करवा मा आवयो जमा कामाये शिक्षण ना प्रचार उपर अने मलबारी ये स्त्री उन्नती पर भार मुख्यो उपरांत त्यमने बाल लगननों विरोध कर्यो तथा विद्वा विवाहने उत्ते जनाप्यो आम मलबारी ना प्रयात्नों ने लिदे सरकारे इस विसन अढ़ार सुए कानु मा लगन माटे सम्मती वैठरावता कायदानी रचना करवामा अविहती जुदा जुदा जिल्लाना सुधारको सारांश अलग-अलग राज्यों नी चैम जिल्लाओं मा पण व्यक्तिगत स्तर पर सुधारा करवामा अविहता जमा ज्योती बाफुले अने ठककर बापाये आगल परतो भाग भजव्यो सैद्धान तिक समज ज्योती बाफुले ज्योती बाफुले महराश्रुना जानिता समाज सुधारक होवा थी तेमने स्त्रियो तथा दलितों ना प्रश्णों हाथ पर लिधा इस विशन अधार सो सत्तावन मा तेमने पुना मा कन्याशाला शरू करी तेमने ज्विध्वाओने पुनार लगन करवा मा मदद करी समाज मा ब्राम्मणों ना आधिपत्य सामे पड़कार फैंकी लोकों मा आत्म विश्वास, हिम्मत औने उच्साह जगाडवा माटे जन संग ना मंत्री तरीके ठककर बापा है वर्षो सुधी सेवाओ आपी ने हरी जनुना उतकर्ष मा कींती फालव आपयो तेमने कुद्रती आफ़तो वक्ते लोकों ने राहत आपवामा नोंध पात्र प्रदान कर्यो अमरुतलाल ठककर उर्फे ठककर बापानों जन्म भावनगर मां इस विशन अढ़ार सो उगण सित्तेर मां थायो हतो तेवो आजीवन कर्मनिस्ट सेवक हता अने तेमने इजनेरी नी डिगरी मिलवी हती तेमत सारा पगार नी नोकरी छोडी ने घांधी जीना प्रभाव हेठल तेमने छेवाडाना लोकों नी सेवा करी ठक्कर बापा ये पंच महाल भील सेवा मंडल नी स्तापना करी अनि तेना द्वारा पंच महाल ना उन्डान वाला जंगलों तेमच पहाड़ी विस्तारों मा वस्ता भीलों ना जीवन मा मोटू परिवर्त नाणियों ठक्कर बापा ये तेमना साथीदारों भीलों ने दारू तथा अन्यबदियों मा थी तेमच कूटेवों अने वहमों मा थी मुक्त करया अने बालकों माटे शाड़ाओ खोली आम तेमने रेटिया कात्ता करया अने कुटेर उध्योग मा पन सामेल करया समय जता लोकों मा राष्ट्रिय चेतना विक्सित बनी अने तेओ स्वातंत्रिय चल्वल तरफ वल्या घांधी जीए अस्पुरुश्यता निवारन ने महत्वापता पचात वर्गों इस्तिती सुधार्वाना प्रयासुमा नोध पात्रे प्रगती थाई विद्यार्थियो आ प्रकरण अही समापत थाई छे